त्रिभुज का बाह्य कोण, यानी कि बहिष्य कोण एक्सटीरियर एंगल्स ऑफ़ ट्रायंगल दिए गए चित्र में त्रिभुज ABC की भुजा BC को बिंदु D तक बढ़ाने पर त्रिभुज ABC का बाह्य कोण कोण ACD प्राप्त होता है। रैखिक युग्म अभिगृहित से हम लिख सकते हैं कि कोण तीन धन कोण चार बराबर 180 अंश, समीकरण एक। त्रिभुज ABC के तीनों अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। अतः कोण एक धन कोण दो धन कोण तीन बराबर 180 अंश। समीकरण दो। समीकरण एक और दो से कोण एक धन कोण दो धन कोण तीन बराबर कोण तीन धन कोण चार या कोण एक धन कोण दो बराबर कोण चार। हम इस परिणाम को इस प्रमेय के रूप में लिख सकते हैं। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो इस प्रकार बना बाह्य कोण दोनों अंतः अभिमुख यानी कि विपरीत कोणों के योग के बराबर होता है। उपर्युक्त प्रमेय को बाह्य कोण प्रमेय भी कहते हैं। इस प्रमेय से यह स्पष्ट है कि किसी त्रिभुज का बाह्य कोण अपने दोनों अंतः अभिमुख कोणों में से प्रत्येक से बड़ा होता है। कथन एक, सिद्ध कीजिए कि किसी चतुर्भुज के चारों अंतः कोणों का योग 360 अंश होता है। हल, दिया गया है कि चतुर्भुज ABCD के कोण कोण ए, कोण बी, कोण सी और कोण डी हैं। हमें सिद्ध करना है कि कोण ए धन कोण बी धन कोण सी धन कोण डी बराबर 360 अंश। चित्रानुसार चतुर्भुज ABCD के कोण ए को कोण सी से मिलाते हुए रेखाखंड AC खींचा। इस तरह चतुर्भुज दो त्रिभुजों, त्रिभुज ADC और त्रिभुज ABC में बट जाता है। त्रिभुज ABC में त्रिभुज के कोण योग गुण से कोण एक धन कोण छह धन कोण चार बराबर 180 अंश। समीकरण एक। इसी तरह त्रिभुज ADC में त्रिभुज के कोण योग गुण से कोण दो धन कोण पाँच धन कोण तीन बराबर 180 अंश। समीकरण दो। समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर कोण एक धन कोण छह धन कोण चार धन कोण दो धन कोण पाँच धन कोण तीन बराबर 360 अंश। या कोष्टक में कोण एक धन कोण दो धन कोष्टक में कोण तीन धन कोण चार धन कोण पाँच धन कोण छह बराबर 360 अंश। या कोण ए धन कोण सी धन कोण डी धन कोण बी बराबर 360 अंश। अर्थात कोण ए धन कोण बी धन कोण सी धन कोण डी बराबर 360 अंश। उपर्युक्त उदाहरण से स्पष्ट है कि आप किसी भी बहुभुज के अंतः कोणों का योग उस बहुभुज को त्रिभुजों में विभक्त करके ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरणार्थ यह सारणी देखें।
अब हम यह कह सकते हैं कि n भुजा वाले बहुभुज को एक उभयनिष्ठ शीर्ष वाले n ऋण दो त्रिभुजों में विभक्त किया जा सकता है। इसलिए n भुजा वाले बहुभुज के सभी अंतःकोणों का योग बराबर n ऋण दो गुणित 180 अंश होगा।